जा क्यों नहीं दिया ये काम अटल ब्यारी वाजपी की सरकार में दिया और पहला पिछड़ा वर्ग आयो काका कालेलकर कमिशन एक कॉंग्रेस ने बनाया उसकी रिपोर्ट आई पच्चमन में एक उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया ये जब मरारजी प्रदान मंत्री बने औ और अटल जीव सरकार में शामिल थे ता मंडल कमिशन बना और मंडल कमिशन की रिपोर्ट को इंद्रा गांधी और राजीव गांधी ने नौ साल तक ठंडे बस्ते में डाल कर रखा इसे देश के अंदर दलितों के लिए आधिवासियों के लिए पिछड़ों के लिए और पूची जाती के गरीब लोगों के साथ काम किया है जो गेता लगती है मैं इस पर कोई टिपली नहीं सर अपसर साही पे तेजस्वी आदब जो है वो सवाल खड़े कर रहे है उस पर आप क्या नहीं है कि तेजस्वी के बातों का जवाब देने लाइक उनके सवाली नहीं है उनके जमाने में जो आईएस होता था वो खैनी लगाता था हम लोगों ने देखा है कि लालु जी का पीकदान उठाते हो अगर वैसी अफसर साही चाहिए कि आईएस अफसर पीकदान उठाए खैनी मलकर मुख्यमंत्री आप देख रहे हैं रिपब्लिकन नियूज में हो निखिल बीजेपी कारयाले में आज ओबीसी मोर्चा की बैठक होई इस बैठक में सुसील कुमार मोदी रासवासांसत जो है वो मौजूद रहे और उन्होंने आरक्षन को लेकर विपक्ष को भी कटकरे मिलिया है कहा है कि पंदरा साल तक बिहार में साशन करने के बाब जूद भी बिहार में पंचायत का चुनाव नहीं कराये थे उसके बाद जब 2003 में वो चुनाव कराये तो उस समय भी आरक्षन की कोई जगह नहीं दी और इस वार तो भारत में अब तमाम जातियों को आरक्षन मिल रहा है वही नितीश कुमान को प्या मेठेरियल जिस तरीके से बताया जा रहा है वह सवाल पूछा गया स्ने कुमान मोदी से तुन्हों ने उस पर बचते नजा रहा है किस तरीके से उस जवाब से तरीके और कहा कि वो अब पाटियों का निर्णा है वो सिर्शनेतित ताय करेगा हाला कि जनसंख्या रीटेक हाला कि जातियत जनगर्णा पे जब बात की गई तो उन्होंने कहा है कि बीजेपी की परतिनीधी प्यम मोदी से मिलने गए थे अब जो निर्णा होगा वो सब मानने होगा आए क्या कुछ कह रहे हैं सुसील कौन मोदी आए सुनते हैं जा क्यों नहीं दिया ये काम अटल ब्यारी वाजबी की सरकार नहीं दिया और पहला पिछड़ा वर्ग आयो काका कालेलकर कमिशन ये कॉंग्रेस ने बनाया उसकी रिपोर्ट आई पच्पन में एकर उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया ये जब मरार जी प्रदान मंत्री ब इसे देश के अंदर दलितों के लिए आधिवासियों के लिए पिछड़ों के लिए और उची जाती के गरीब लोगों के लिए अगर किसी सरकार में काम किया है तो या तो जिस सरकार में जनसंग और बीजिपी शामिल थी या फिन नरेंद्र मुदी ने काम किया है इसलिए जो पिछडों के लिए अगर कोई सोचता है गरीमों के लिए कोई सोचता है तो गरीम का बेटा नरेंदर मुदी सोचता है और आगे भी अगर कुछ भी करना होगा पिछडों के लिए गरीमों के लिए तो नरेंदर मुदी ही करेंगे एक कॉंग्रेस राज़त के लोग यह नह कि दि स्रीफ मैंने कहा कि बताएं न hm ? कि 23 साल तर पंचायत का चुनाऊ कई नहीं हो। अगर होता चुनाऊ तो दलितों को आरख्षण का प्रावधान था और आप ने पहला चुनाऊ कराया तर बिना आराख्षण दिये चुनाऊ क्यूं करा धिया ? तो हम लोग ने दलितों को औरक्षन दिया अती पिछलों को औरक्षन दिया महिलाओं को औरक्षन दिया ये लोग तो केवल जो अती पिछलों कमजोर तफके के लोग तो उनकी जमीन पर कबजा करते रहे उनको लाठी के बल पर मार कर भगाते रहे इस लिए जाती पिछला समाज पिछला वो BJP के साथ है, NDA के साथ है नितीस कुमार PM मेचेरियल है क्या सर? देखिए यह सर्थ कोई मुद्दा नहीं है और इस मुद्दा पर मैं कोई टिपले नहीं है और एक लंबा वक्त आपने PM नितीस कुमार के साथ काम किया है योगेता लगती है सर्थ मैं इस पर कोई टिपले नहीं है अपसर साही पे तेजस्वी आदब जो है वो सवाल खड़े कर रहे है उस पर आप क्या नहीं है? तेजस्वी के बातों का जवाब देने लाइक उनके सवाली नहीं है उनके जमाने में जो आईयस होता था वो खेनी लगाता था हम लोगों ने देखा है कि लालू जी का पीक दान उठाते हैं तो अगर वैसी अफसर साही चाहिए कि आईयस अफसर पीक दान उठाए खेनी मल कर मुख्यमंत्री को खिलाए पूनी को मबारुक हो वैसी अफसर साही है पिछले दिनों नरेंदर मोधी से मुलाकात की नितिस रुमा में जाती है जंगना होगी सर्थ अब देखिए अब तो लोग मिले हैं बीजेपी की लोग भी शामिल थे और अब जाकर मिले हैं परदानमंती जी से परदानमंती जी का क्या रेस्पंस आता देखिए पिजाश्वी यादों ने कहा है कि पिएम तो दूर की बात है सी एम लाइक भी नहीं है नितिस जी मैं इन चीजों पर कोई टिकाट टिपने नहीं हूँ रिपब्लिकन न्यूसे जूरने के लिए सब्सक्राइब बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन प्राप्ट करने के लिए यहां बेल को दबाएं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और दोस्तों के साथ सेयर करना ना भूले